दोस्तों, वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगा। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं झूठे प्यार की पांच ऐसी निशानियों के बारे में जो आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। यदि आप रिलेशनशिप में हैं तो ये पांच निशानियां आपको हंड्रेड परसेंट पता ही होनी चाहिए, क्योंकि यदि आप रिलेशनशिप में किसी को सच्चा प्यार कर रहे हैं और वो आपसे कहीं सच्चा प्यार कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। आप जज करके देखेंगे कि आपका पार्टनर आपको सच्चा प्यार कर रहा है या झूठा प्यार कर रहा है, तो ये झूठे प्यार की पांच निशानियां आपकी नॉलेज में ज़रूर होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए और बात करते हैं पहली झूठे प्यार की निशानी के बारे में। तो झूठे प्यार की सबसे पहली निशानी है वो ये है कि यू डोंट केयर. जी हाँ दोस्तों, आपकी कोई चिंता नहीं होगी, वो आपकी केयर नहीं करेगा। जो इंसान आपसे झूठा प्यार करेगा वो आपसे सच्चा प्यार नहीं करेगा, तो वो आपकी केयर नहीं करेगा। यू डोंट केयर, आपकी कोई चिंता उसको नहीं होगी। इसको मैं एक एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ। एक दिन मैं एक फ्रैंक वीडियो देख रहा था। उस वीडियो में एक लड़की ने अपने होने वाले मंगेतर पर फ्रैंक किया। उस लड़की ने अपने होने वाले पति को बुलाया और कहा कि मैं किसी और से प्यार करती थी और गलती से उसके साथ संबंध भी बना लिए और अब मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ और अब वह पापा को क्या मुंह दिखाएगी। और वह लड़की लड़के से बोलती है कि चल मेरे साथ और बोल देना कि हमारा बच्चा है, हम आसानी से इस समस्या से निकल जाएंगे। तो वह लड़का बोलता है कि चलो तुम जिस लड़के से प्यार करती हो उससे तुम्हारी सुलह करवाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन वो उसकी बात नहीं मानती है। तो अंत में लड़का कहता है कि ठीक है मैं मान जाऊंगा, लेकिन एक शर्त है यहाँ कि शादी के बाद यदि तू ऐसा करेगी तो छुपकर तू ऐसा नहीं करेगी, यदि कुछ कहना हो तो साफ-साफ बोलेगी। तो वह लड़की बोलती है ठीक है। असल में यह एक फ्रैंक था, लेकिन इसका मतलब यह है कि यदि आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो आपको उसकी सही मायने में चिंता होती है और आप उसके दुख को दूर करने की कोशिश करते हैं। भले ही इसके लिए आपको कुछ समस्याएं उठानी पड़े, लेकिन आप उसके बाद भी आगे कदम बढ़ाएंगे, आप उसकी मदद जरूर करेंगे, भले ही उसने गलती करी हो। आप जब सच्चा प्यार किसी से करेंगे तो आप उसकी मदद हंड्रेड परसेंट करेंगे, उसकी गलतियों को इग्नोर करने की भी कोशिश आप करेंगे। जैसे कि इस एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आपको समझाया है। उसने एक गलती की, लेकिन वो एक फ्रैंक था, उसके साथ उसने किया था। लेकिन इस बात से आप समझिए कि जो इंसान आपको सच्चा प्यार करेगा तो वो आपकी गलतियों को भी इग्नोर कर सकता है, लेकिन जो इंसान आपको झूठा प्यार करता है तो वो क्या है कि उसको आपकी कोई चिंता नहीं होगी, वो आपकी केयर नहीं करेगा, चाहे आप कुछ भी कर लें। तो ये पहली झूठे प्यार की निशानी हो गई। आई होप आप इसको समझ गए होंगे। अब बात करते हैं दूसरी झूठे प्यार की निशानी के बारे में। दूसरी झूठे प्यार की निशानी है वो ये है कि द बोरिंग ऑफ टाइम. जी हाँ दोस्तों, समय का बोरिंग हो जाना।
जो इंसान आपसे झूठा प्यार करेगा वो आपके साथ बोरिंग हो जाएगा, वो आपके साथ रहते रहते बोर होने लगेगा। जब आप किसी से सच्चा प्यार करने लग जाते हैं, जब आप उसके साथ होते हैं तो आपको समय का एहसास ही नहीं होता है कि कब समय निकल चुका है। आपको बिल्कुल भी बोरियत महसूस नहीं होती है। ना जाने कितने घंटे हो जाने के बाद भी आपको यही लगता है कि आपको कुछ और देर तक बात करनी चाहिए थी। यदि आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपको सच में सच्चा प्यार हो गया है, आप उसे सच्चा प्यार करते हैं। लेकिन जो इंसान आपसे झूठा प्यार करता है, जो इंसान झूठा होगा वो आपके साथ बोर होने लगेगा, मतलब कि वो आपके साथ ज़्यादा समय स्पेंड नहीं करेगा, ज़्यादा देर तक बात नहीं करेगा। तो इससे आपको समझ जाना चाहिए कि आपको कौन इंसान झूठा प्यार करता है, कौन इंसान सच्चा प्यार करता है। तो ये मेरा दूसरा पॉइंट हो गया। I hope आप इसको समझ गए होंगे। अब बात करते हैं तीसरी झूठे प्यार की निशानी के बारे में। झूठे प्यार की तीसरी सबसे बड़ी निशानी है वो ये है कि do not value your small things. जी हाँ दोस्तों, आपकी छोटी छोटी बातों को महत्व ना देना। जो इंसान आपसे झूठा प्यार करेगा वो आपकी छोटी छोटी बातों को महत्व नहीं देगा, वो आपकी छोटी छोटी बातों पर ध्यान नहीं देगा। मतलब कि do not value your small things. वो इंसान आपकी छोटी छोटी बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देगा अगर वो इंसान आपसे झूठा प्यार कर रहा होगा तो। यदि कोई इंसान आपसे सच्चा प्यार करने लग जाता है तो वह आपकी छोटी छोटी बातों को महत्व देने लग जाता है, यह हर प्यार करने वाले के साथ होता है। लेकिन यदि जो इंसान आपसे झूठा प्यार करता है तो वो बिल्कुल भी आपकी बातों पर ध्यान नहीं देगा, मतलब कि आपकी कोई भी छोटी छोटी बातों पर ध्यान नहीं देगा, मतलब कि वो हर समय आपको इग्नोर करता रहेगा। उसे जब आपसे कोई काम होगा तभी वो आपके साथ आएगा, आपके साथ बातें करेगा, आपके साथ टाइम स्पेंड करेगा, अदरवाइज वो आपकी बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देगा। अगर वो इंसान आपसे झूठा प्यार कर रहा है तो वो ऐसा करेगा, और जो इंसान आपके साथ सच्चा प्यार कर रहा है तो वो ऐसा नहीं करेगा। वो आपकी हर एक बात पर ध्यान देगा, आपकी वैल्यू करेगा, आपकी रिस्पेक्ट करेगा, आपके साथ टाइम स्पेंड करेगा, आपके साथ बातें करेगा, आपके साथ बैठेगा। तो इस तरह से सच्चा प्यार करने वाला बातें करता है, और जो झूठा प्यार करता है तो वो आपकी बातों पर ध्यान नहीं देता है। तो ये मेरा तीसरा पॉइंट हो गया। I hope आप इसको भी समझ गए होंगे। अब बात करते हैं चौथी निशानी के बारे में। झूठे प्यार की चौथी निशानी है वो ये है कि फर्स्ट योर एडवांटेज, मतलब कि अपना फ़ायदा पहले देखना। जी हाँ दोस्तों, जो इंसान आपसे सच्चा प्यार करता होगा तो वो अपना फ़ायदा पहले नहीं देखेगा, वो आपका फ़ायदा पहले देखेगा, फर्स्ट आप होंगे। लेकिन यदि जो इंसान आपसे झूठा प्यार कर रहा होगा वो फर्स्ट योर एडवांटेज, मतलब कि वो अपना फ़ायदा पहले देखेगा, उसके बाद आप होंगे। मतलब कि सबसे पहले अपने आप को देखेगा, उसके बाद आपको। तो झूठे प्यार करने वाले इंसान के अंदर ये आदत आप जरूर पाएंगे। दोस्तों झूठे प्यार की निशानियों की बात करें तो यह भी मुख्य रूप से ये कारण है इस तरह के इंसान भी आपको झूठा प्यार करते हैं। यदि आपसे कोई प्यार नहीं करता है तो अपना फ़ायदा वह पहले देखेगा। झूठे प्यार में अपना फ़ायदा सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है और इस फ़ायदे को उठाने के लिए बस आपका प्रेमी किसी भी हद तक जा सकता है। तो ये मेरा चौथा पॉइंट हो गया। I hope आप इसको भी समझ गए होंगे। अब बात करते हैं लास्ट और फाइव नंबर पॉइंट के बारे में। झूठे प्यार की पांचवें सबसे बड़ी निशानी है वो ये है कि इंटरेस्ट योर मनी, मतलब कि आपके पैसे में रुचि रखना। जी हाँ दोस्तों, जो इंसान आपसे झूठा प्यार करेगा तो वो आपके पैसों में रुचि रखेगा, आपकी मनी में रुचि रखेगा, उसे आपसे पैसे निकलवाने में रुचि होगी, तभी वो आपसे प्यार का दिखावा कर रहा होगा। यदि ऐसा इंसान आपकी लाइफ में है तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए। दोस्तों, यदि किसी लड़के की आपके धन के अंदर रुचि है तो यहाँ पर झूठे प्यार की निशानी है और आपको यहाँ पर सावधान रहने की आवश्यकता है। बहुत से लड़के ऐसे होते हैं या बहुत सी लड़कियाँ ऐसी होती हैं जो आपके पैसे को देखकर आपको प्रेम जाल में फंसा लेते हैं। यदि आपको ऐसा शक लग रहा है तो आप इसको टेस्ट कर सकते हैं। या आप अपने प्रेमी पर पैसा अधिक खर्च कर रही हैं या कर रहे हैं तो आपको एक बार उसके ऊपर पैसा खर्च करना बंद कर देना चाहिए। सही आप पैसा खर्च करना बंद कर देंगे तो उसके बाद वह आपसे दूर होता चला जाएगा, मतलब कि उसे जब आपसे खर्चा मिलना बंद हो जाएगा तो वो आपसे दूर होता चला जाएगा। यदि ऐसा इंसान आपकी लाइफ में होगा तो आप टेस्ट करके देख सकते हैं, मतलब कि वो पैसों की वजह से आपके साथ बना रहा है, आपके साथ रह रहा था, तो वो इंसान आपके साथ बिल्कुल भी नहीं टिकेगा जो पैसों की वजह से आपके साथ रह रहा था। तो इस तरह के भी लोग होते हैं। यदि इस तरह के लोग आपकी लाइफ में हैं तो आप जज कीजिएगा और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपकी लाइफ में आपका पार्टनर कैसा है। तो ये मेरा पांचवा पॉइंट हो गया। ये झूठे प्यार की पांच निशानियां जो मैंने आज इस वीडियो में आपको बताई हैं। I hope आप इनको समझ गए होंगे और आप जज करने की भी कोशिश करेंगे। और एंड में अभी तक आपने हमारे वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन करके ऑन कर लीजिएगा ताकि इस तरह के आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आपकी कोई भी कमेंट वगैरह है love लाइफ को लेकर प्रॉब्लम्स है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आपको अवश्य दिया जाएगा। और एंड में अभी तक आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं। और यदि आपने हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको भी जाके आप फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको अच्छा अच्छा कंटेंट मिलता रहेगा। और यदि आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं तो कॉल फॉर मी एप्लीकेशन के द्वारा मुझसे बात कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।